आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
What are the intercepts of the plane 4x plus 3y minus 12z plus 6 equals to 0 on the axis? तो यहाँ पर हमें क्या है, इंटरसेप्ट्स फाइंड करने हैं। एक इक्वेशन हमें यहाँ गिवन है, प्लेन की जो है प्लेन की इक्वेशन है और ये तीनों एक्सिस पे लाई कर रही है, तो इसके इंटरसेप्ट क्या होंगे वो हमें यहाँ पे देखना है। तो इक्वेशन है हमारी 4x plus 3y minus 12z plus 6 is equal to 0 और ये तीनों इसमें दिया हुआ ऑन the axis. अब वो कौन सी एक्सिस है ये हमें पता नहीं है। तो इस कंडीशन में जो एक्सिस होते हैं उनके कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाते हैं, यहाँ पे एक्स एक्सिस के लिए हो जाता है ये one comma zero comma zero, Y axis के लिए इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे zero comma one comma zero and Z axis के लिए इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, इसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे zero comma zero comma one. अब ये तीनों इसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे। अब ये बोला गया है कि जो प्लेन है ये प्लेन इन तीनों एक्सिस पे है, तो उसके लिए क्या करेंगे हम वन बाय वन तीनों इक्वेशंस में हम ए इस इक्वेशन में तीनों के कोऑर्डिनेट्स पुट करके देखेंगे, जिससे हमें क्या होगा, तीनों के कोऑर्डिनेट यहाँ पे जो है इंटरसेप्ट मिल जाएंगे। अब इसमें से जो इंटरसेप्ट मिलेगा बाय एक्स वो होगा हमारा, उस क्या कहलाएगा वो ए, और वाई से जो इंटरसेप्ट मिलेगा उस वो होगा बी, और जेड से जो इंटरसेप्ट होगा वो होगा सी। तो एक्स इंटरसेप्ट अगर हम निकालेंगे, मीन्स अगर एक्स इंटरसेप्ट हम फाइंड करते हैं तो इसको क्या बोलते हैं ए। तो ए की वैल्यू कैसे आएगी, वन कॉमा जीरो कॉमा जीरो, ये एक्स वाई जेड में पुट, इसमें हम वैल्यूज पुट करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर, फोर इंटू ए, इसको हम लिखेंगे फोर ए, ओके, ये हो जाएगा plus zero minus zero plus six equals to zero. तो यहाँ से ए कितना आ जाएगा, four a is equals to minus six, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, टू टू ज़ा एंड टू थ्री ज़ा, तो ये आ जाएगी माइनस थ्री बाय टू। ये आ गया हमारा ए इंटरसेप्ट। अब बी के लिए फाइंड करते हैं, तो बी के लिए हमारे कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, जीरो वन जीरो होंगे। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे जीरो वन जीरो, तो वाई इंटरसेप्ट हमारे क्या हो जाएंगे, वाई के जो इंटरसेप्ट होंगे उन्हें हम बोलेंगे बी, और बी के लिए क्या होगा, zero plus three b minus twelve z, sorry ये इसमें भी जीरो पुट करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, तो ये इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, zero plus three b minus zero plus six equals to zero. तो ये हो जाएगा यहाँ से three b is equals to minus six, तो बी कितना आ गया यहाँ से, ये आ जाएगा माइनस टू आ जाएगा। तो यहाँ से बी इंटरसेप्ट भी हमारा फाइंड हो गया। अब सी इंटरसेप्ट देखते हैं, तो सी इंटरसेप्ट के लिए क्या करेंगे, जीरो जीरो वन यूज करेंगे ये वाली टर्म। तो अब इसमें जीरो जीरो वन पुट करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, जेड का इंटरसेप्ट हम निकालें तो z का इंटरसेप्ट क्या हो जाएगा हमारा, z का इंटरसेप्ट आएगा c, यानी कि 0, ये हो जाएगा plus zero minus twelve c plus six equals to zero. तो यहाँ से जो c की वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, minus twelve c is equal to minus six, minus minus cancel out and six one ज़ा सिक्स टू ज़ा, तो c की वैल्यू कितनी आएगी यहाँ से वन बाय टू आ गई। तो तीनों इंटरसेप्ट एक्स वाई जेड के इंटरसेप्ट हमें यहाँ मिल गए। A का इंटरसेप्ट कितना हुआ, A का इंटरसेप्ट तो आ गया यहाँ से minus three by two, B का वाई एक्सिस पे जो इंटरसेप्ट मिला यानी कि बी, उसकी वैल्यू कितनी है minus two, and third intercept है हमारा वन बाय टू। तो तीनों इंटरसेप्ट हमें यहाँ पर मिल गए और यही हमें इस क्वेश्चन में फाइंड करना था।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।